नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज की वीडियो में ड्राइंग एंड पेंटिंग से संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करवाए जाएंगे। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण हैं, पिछली परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को फॉलो नहीं किए हैं तो वो भी जाकर कर लीजिए, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। और क्वेश्चन में अगर आपको कोई डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर डिस्कस कर सकते हैं। और आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि आपकी भैया स्कीम आ चुकी है। जो भी विद्यार्थी लखनऊ यूनिवर्सिटी वाले हैं, आप लोगों की स्कीम आ चुकी है। स्कीम अगर आपने नहीं देखी है तो चैनल पर मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, आप लोग जाकर देख लीजिए किसका पेपर किस दिन लगा है। और बाकी अभी के लिए तो यही स्कीम है। अगर कोई चेंजेस होते हैं, कोई भी बदलाव होते हैं स्कीम में, तो वो भी आप लोगों को ज़रूर बताए जाएंगे। और चलिए फिर क्वेश्चन डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं।
तो पहला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 1, भरत मुनि ने रस सूत्र का विवेचन अपने किस ग्रंथ में किया है? भरत मुनि ने रस सूत्र का विवेचन अपने किस ग्रंथ में किया है? और सभी लोग इन प्रश्नों के उत्तर देंगे क्योंकि मैंने रस टॉपिक आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अब एक आध क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो आपको ना पता हो, बाकी के क्वेश्चन के आंसर आप लोग देंगे, फिर लास्ट में बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ठीक है। तो ऑप्शन है इसके ए हृदय दर्पण, बी नाट्य दर्पण, सी नाट्यशास्त्र, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी नाट्यशास्त्र। भरत मुनि ने रस सूत्र का विवेचन किस ग्रंथ में किया है? तो नाट्यशास्त्र में। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 2, निम्नलिखित में से किस रस का स्थायी भाव रति है? निम्नलिखित में से किस रस का स्थायी भाव रति है? ऑप्शन है इसके ए भक्ति रस, बी श्रृंगार रस, सी भक्ति और श्रृंगार रस, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी श्रृंगार रस। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? रति। और अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 3, उत्साह के स्थायी भाव से किस रस की निष्पत्ति होती है? उत्साह के स्थायी भाव से किस रस की निष्पत्ति होती है? ऑप्शन यहाँ पर ए शांत रस, बी भयानक रस, सी रौद्र रस, डी वीर रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 4, रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन है इसके ए क्रोध, बी विस्मय, सी शोक, डी भय। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए क्रोध। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? क्रोध है। और इसका प्रतीक रंग क्या है? लाल। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 5, विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है?
ऑप्शन है इसके ए हास्य रस, बी शांत रस, सी अद्भुत रस, डी विभत्स रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी विभत्स रस। विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? विभत्स रस में, या फिर विभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है? विस्मय। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 6 है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन है इसके ए उत्साह, बी शोक, सी हास, डी रति। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन डी रति। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? रति। और श्रृंगार रस का प्रतीक रंग क्या है? लाल। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 7, शोक किस रस का स्थायी भाव है? शोक किस रस का स्थायी भाव है? ऑप्शन यहाँ पर ए करुण रस, बी क्रोध रस, सी शोक रस, डी निर्वेद रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए करुण रस। शोक किस रस का स्थायी भाव है? तो करुण रस का स्थायी भाव है शोक। और बाकी नीचे के जो दिए गए हैं ये रस हैं ही नहीं, ये क्या हैं? ये रसों के स्थायी भाव हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 8, किस रस को रस का राजा कहा जाता है? किस रस को रस का राजा कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। देखें कितने लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता है, क्योंकि पिछली वीडियो जो रस वाली थी उसमें मैंने ये क्वेश्चन नहीं बताया था। ऑप्शन देखते हैं इसके, ए करुण रस, बी हास्य रस, सी शांत रस, डी श्रृंगार रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी श्रृंगार रस। रस का राजा या फिर रस राज किसे कहा जाता है? श्रृंगार रस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 9, स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन यहाँ पर ए 5, बी 7, सी 9, डी 11। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी 9। स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? 9। 9 रस हैं और 9 ही स्थायी भाव हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 10, रस कितने प्रकार के होते हैं? रस कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन यहाँ पर ए 9, बी 11, सी 13, डी 14। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए 9। अभी आप लोगों को बताया कि 9 रस होते हैं और 9 स्थायी भाव होते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 11, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? वीर रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन है इसके ए रति, बी उत्साह, सी हास्य, डी क्रोध। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी उत्साह। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? उत्साह। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 12, संचारी भावों की संख्या कितनी है? संचारी भावों की संख्या कितनी है? ऑप्शन यहाँ पर ए 15, बी 22, सी 28, डी 30।
तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी 33। संचारी भावों की कुल संख्या कितनी है? 33। ध्यान रखिएगा, संचारी भावों की कुल संख्या 33 है। और दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 33, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? ऑप्शन यहाँ पर ए 5, बी 8, सी 9, डी 11। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी 8। भरत मुनि ने रसों की संख्या कितनी मानी है? 8। और अगर वैसे ही पूछा जाता है कि रसों की कितनी संख्या है तब आप 9 लगाएंगे, और अगर भरत मुनि के अनुसार पूछा जाता है या फिर नाट्यशास्त्र के अनुसार तब आप 8 ही सही करेंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 14, विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, यह कथन किसका है? विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, यह कथन किसका है? ऑप्शन यहाँ पर A Bhamaha, B Bharat, C Mammata, D Jagannath. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option B Bharat Muni. अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 15, विशेष रूप से जो भावों को प्रकट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विशेष रूप से जो भावों को प्रकट करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन यहाँ पर ए अनुभाव, बी संचारी भाव, सी विभाव, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी संचारी भाव। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 16, आचार्य भरत ने किस रस को नाट्यशास्त्र में स्वीकार नहीं किया? आचार्य भरत ने किस रस को नाट्यशास्त्र में स्वीकार नहीं किया? ऑप्शन यहाँ पर ए शांत रस, बी करुण रस, सी भयानक रस, डी अद्भुत रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए शांत रस। शांत रस की खोज बाद में हुई जो कि अभिनव गुप्त ने की, और शांत रस नवा रस है, ठीक है। और आचार्य भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में केवल 8 रसों का ही उल्लेख किया है, और शांत रस ये नवा रस है, इसकी खोज किसने की? अभिनव गुप्त ने, ठीक है, क्लियर हुआ। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 17, अनुभाव कितने भेद हैं? अनुभाव के कितने भेद हैं? ऑप्शन यहाँ पर ए 2, बी 4, सी 6, डी 8। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए 2। अनुभावों की संख्या कितनी है? 2, ठीक है। और कौन कौन से हैं? तो आलंबन और उद्दीपन। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 18, शांत रस का स्थायी भाव क्या है? शांत रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन यहाँ पर ए वैराग्य, बी क्षमा, सी दया, डी निर्वेद। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी निर्वेद। शांत रस का स्थायी भाव क्या है? निर्वेद है, और इसका प्रतीक रंग क्या है? सफ़ेद। फिर अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 19, आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है? आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है?
ऑप्शन यहाँ पर ए वीर रस, बी हास्य रस, सी अद्भुत रस, डी रौद्र रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी अद्भुत रस। आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है? तो अद्भुत रस का। अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? आश्चर्य। फिर नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 20, कला में नवा रस कौन सा है? कला में नवा रस कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर ए करुण रस, बी अद्भुत रस, सी भक्ति रस, डी शांत रस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी शांत रस। कला में नवा रस कौन सा है? शांत रस। और शांत रस की खोज किसने की थी? अभिनव गुप्त ने।
फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर,
काव्य शास्त्र किसके द्वारा लिखा गया? काव्य शास्त्र जो ग्रंथ है ये किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन यहाँ पर ए कांट, बी अरस्तु, सी प्लेटो, डी सुकरात। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी अरस्तु। काव्य शास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? तो अरस्तु के द्वारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या 2, सौंदर्य शास्त्र शब्द का मूल अर्थ है। सौंदर्य शास्त्र शब्द का मूल अर्थ है। ऑप्शन यहाँ पर ए इंद्रिय बोध से संबंधित, बी सौंदर्य से संबंधित, सी प्रकृति से संबंधित, डी सौंदर्य और प्रकृति से संबंधित। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए सौंदर्य बोध से संबंधित। सौंदर्य शास्त्र शब्द का मूल अर्थ क्या है? सौंदर्य बोध से संबंधित। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 3, कांट के अनुसार किसी वस्तु को परखने की क्षमता होती है। कांट के अनुसार किसी वस्तु को परखने की क्षमता होती है। ऑप्शन यहाँ पर ए स्वाद, बी उदात्त, सी कला, डी कारण। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए स्वाद। कांट ने वस्तु को परखने की क्षमता को क्या माना है? स्वाद। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 4, सौंदर्य संबंधी निर्णय के बारे में कांट का दृष्टिकोण उनके सौंदर्य संबंधी निर्णय के बारे में कांट का दृष्टिकोण उनके। ऑप्शन यहाँ पर ए शुद्धिकरण की आलोचना में प्रस्तुत किया गया, बी द्वंद्वात्मकता की आलोचना, सी निर्णय की आलोचना, डी व्यवहारिक कारण की आलोचना। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी निर्णय की आलोचना। यानी कि सौंदर्य संबंधी निर्णय के बारे में जो कांट का दृष्टिकोण है ये इन्होंने निर्णय की आलोचना में प्रस्तुत किया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 5, सौंदर्य शास्त्र को एक दर्शन के रूप में परिभाषित किया गया। सौंदर्य शास्त्र को एक दर्शन के रूप में परिभाषित किया गया। ऑप्शन यहाँ पर ए सौंदर्य और कला, बी कला और कारण, सी सौंदर्य और कारण, डी कला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए सौंदर्य और कला। सौंदर्य शास्त्र के अंतर्गत सौंदर्य और कला के बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 6, सौंदर्य शास्त्र शब्द का प्रचलन किसने किया? सौंदर्य शास्त्र शब्द का प्रचलन किसने किया? ऑप्शन यहाँ पर ए अरस्तु, B Kant, C Edmund Burke, D Baumgarten. इसका राइट आंसर क्या रहेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी बामगार्टन। ध्यान रखिएगा, सौंदर्य शास्त्र शब्द का प्रचलन किसने किया? बामगार्टन ने। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 7, नौटंकी कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? नौटंकी कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? ऑप्शन यहाँ पर A Gujarat, B Bihar, C Uttar Pradesh, D Paschim Bengal. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। ध्यान रखिएगा, नौटंकी कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? तो उत्तर प्रदेश का। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 8, सौंदर्य शास्त्र का आदर्श क्या है? सौंदर्य शास्त्र का आदर्श क्या है? ऑप्शन यहाँ पर ए अच्छाई, ए सत्य, बी अच्छाई, सी सौंदर्य, डी कला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी सौंदर्य। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 9, कौन सोचता है कि कला दर्शन की सीढ़ी है? कौन सोचता है कि कला दर्शन की सीढ़ी है? ऑप्शन यहाँ पर A Plato, B Hegel, C Kant, D अरस्तु। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी हीगल। हीगल का मानना क्या है? कला दर्शन की सीढ़ी है। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 10, हीगल के अनुसार कला का प्रथम चरण किसे माना जाता है? हीगल के अनुसार कला का प्रथम चरण किसे माना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर ए रोमांटिक कला, बी प्रतीकात्मक कला, सी धार्मिक कला, डी शास्त्रीय कला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रतीकात्मक कला। हीगल का मानना है कि कला का प्रथम चरण क्या है? प्रतीकात्मक कला। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 11, शास्त्रीय कला का चित्रण है। शास्त्रीय कला का चित्रण है। ऑप्शन यहाँ पर ए मूर्ति, बी संगीत, सी काव्य, डी चित्रकला। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए मूर्ति। शास्त्रीय कला के अंतर्गत मूर्तियों का निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 12, हीगल के अनुसार कला का दूसरा विकासात्मक चरण किसे माना जाता है? हीगल के अनुसार कला का दूसरा विकासात्मक चरण किसे माना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर ए रोमांटिक कला, बी प्रतीकात्मक कला, सी धार्मिक कला, डी शास्त्रीय कला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी शास्त्रीय कला। हीगल के अनुसार कला का दूसरा विकासात्मक चरण किसे माना जाता है? शास्त्रीय कला को, और पहला माना था प्रतीकात्मक कला को। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 13, हीगल का कथन है कि प्रतीकात्मक कला सबसे अधिक सफल है। हीगल का कथन है कि प्रतीकात्मक कला सबसे अधिक सफल है। ऑप्शन यहाँ पर ए चित्रकला, बी मूर्तिकला, सी काव्य, डी वास्तुकला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी वास्तुकला।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 14, नकल का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? नकल या फिर अनुकरण सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन यहाँ पर ए प्लेटो, बी अरस्तु, सी कांट, डी फ्रायड। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए प्लेटो। नकल का सिद्धांत या फिर अनुकरण सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? प्लेटो ने। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 15, प्लेटो ने संसार या प्रकृति को कहा है। प्लेटो ने संसार या प्रकृति को कहा है। ऑप्शन यहाँ पर ए सत्य का अनुकरण, बी वास्तविक सत्य, सी सत्य, डी ना तो सत्य और ना ही असत्य। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए सत्य का अनुकरण। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 16, विरेचन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? विरेचन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? ऑप्शन यहाँ पर ए अरस्तु, B Plato, C Kant, D Hegel. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए अरस्तु। विरेचन का सिद्धांत किसने दिया? विरेचन या फिर शुद्धिकरण, तो विरेचन या फिर शुद्धिकरण का सिद्धांत किसने दिया? अरस्तु ने। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 17, विरेचन का अर्थ है। विरेचन का अर्थ है, ऑप्शन यहाँ पर ए अभिविन्यास, बी शुद्धि, सी अभिव्यक्ति, डी विस्तार। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी शुद्धि। अभी आप लोगों को मैंने बताया कि विरेचन का सिद्धांत किसने दिया? अरस्तु ने, और विरेचन के सिद्धांत को शुद्धिकरण का सिद्धांत भी कहते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 18, सौंदर्यात्मक अनुभव की भाषाई अभिव्यक्ति कहलाती है। सौंदर्यात्मक अनुभव की भाषाई अभिव्यक्ति कहलाती है। ऑप्शन यहाँ पर ए सौंदर्यात्मक कथन, बी सौंदर्यपरक निर्णय, सी सौंदर्यवादी दावा, डी सौंदर्य बोध। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी सौंदर्यपरक निर्णय। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 19, भारतीय परंपरा में नाट्य कला पर पहला ज्ञात और मौजूदा कार्य है। भारतीय परंपरा में नाट्य कला पर पहला ज्ञात और मौजूदा कार्य है। ऑप्शन यहाँ पर ए काव्यशास्त्र, बी अलंकरण शास्त्र, सी नाट्यशास्त्र, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी नाट्यशास्त्र। और नाट्यशास्त्र की रचना किसने की थी? तो भरत मुनि ने की थी। इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 20, अभिनव गुप्त के अनुसार नवा रस है। अभिनव गुप्त के अनुसार नवा रस है। ऑप्शन यहाँ पर ए श्रृंगार, बी शोक, सी शांत, डी हास्य। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी शांत। अभिनव गुप्त ने नवे रस की खोज की थी जो कि शांत रस है, और इससे पहले जो रसों की संख्या थी वो कितनी थी? 8 थी। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 21, रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख शैली है? रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख कला शैली है? ऑप्शन यहाँ पर A Maharashtra, B Gujarat, C Uttar Pradesh, D Paschim Bengal. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। रंगोली किस क्षेत्र की प्रमुख कला है? तो महाराष्ट्र की है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 22, अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? ऑप्शन यहाँ पर A Uttar Pradesh, B Karnataka, C Paschim Bengal, D Rajasthan. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल। अल्पना कहाँ की लोक कला है? पश्चिम बंगाल की। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 23, चौक पूर्णा भारत के किस क्षेत्र की लोक कला है? चौक पूर्णा भारत के किस क्षेत्र की लोक कला है? ऑप्शन यहाँ पर A Punjab, B Maharashtra, C Uttar Pradesh, D Assam. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 24, गरबा लोक नृत्य कला शैली कहाँ प्रचलित है? गरबा लोक नृत्य कला शैली कहाँ प्रचलित है? ऑप्शन है इसके A Punjab, B Rajasthan, C Uttar Pradesh, D Gujarat. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी गुजरात। गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? तो गुजरात का। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 25 और ये लास्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत है। उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत है। ऑप्शन है इसके ए मांग, बी कजरी, सी बोल, डी बोली। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी कजरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर,
भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है। भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है। ऑप्शन है इसके ए सांख्य, बी मीमांसा, सी वैशेषिक, डी चार्वाक। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए सांख्य। सबसे प्राचीन या फिर आरंभिक दर्शन कौन सा है? तो सांख्य दर्शन है, ध्यान रखिएगा। जो प्राचीन होगा वही सबसे पहला होगा।
फिर अगला प्रश्न है यहाँ पर, सांख्य दर्शन प्रतिपादित किया गया, यानी कि सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन यहाँ पर शंकुक, वामन, आनंदवर्धन, कपिल मुनि। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किसने किया? ऑप्शन है इसका डी कपिल मुनि ने। ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया या फिर किसने किया, तो वो कौन है? कपिल मुनि। फिर बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 3 नंबर प्रश्न है, महर्षि कपिल का नाम दर्शन की किस विधि से जुड़ा हुआ है? महर्षि कपिल मुनि का नाम दर्शन की किस विधि से जुड़ा हुआ है? ऑप्शन है पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा, न्याय दर्शन, सांख्य दर्शन। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया है। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन संख्या डी सांख्य दर्शन।
फिर नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर 4 नंबर, दर्शन शब्द निम्न में से कहाँ से लिया गया है? दर्शन ये जो शब्द है ये कहाँ से लिया गया है पूछा गया है। ऑप्शन यहाँ पर प्राचीन यूनानी भाषा, प्राचीन रोमन, हिब्रू भाषा या फिर अंग्रेजी भाषा। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या ए, प्राचीन यूनानी।
अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 5, किस सौंदर्य शास्त्री का कथन है सत्यम शिवम सुंदरम? किस सौंदर्य शास्त्री का कथन है सत्यम शिवम सुंदरम? ऑप्शन यहाँ पर A Vaman, B Kapil, C Rabindranath Tagore, D Anand Vardhan. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर। ये कथन किसका है? रविंद्रनाथ टैगोर का, सत्यम शिवम सुंदरम। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 6, निम्नलिखित में से अलंकार सिद्धांत किसने दिया? निम्नलिखित में से अलंकार सिद्धांत किसने दिया? ऑप्शन यहाँ पर A Vaman, B Baumgarten, C Bhama, D अरस्तु। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी भामा। अलंकार सिद्धांत किसने दिया? भामा ने, ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट प्रश्न संख्या 7, सुकरात का जन्म कहाँ हुआ था? सुकरात का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन है इसके ए चीन, बी जापान, सी भारत, डी यूनान। तो इसका राइट आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी यूनान। सुकरात कहाँ के थे? ये यूनान के थे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 8, किसने सौंदर्य को उपयोगिता के रूप में देखा है? किसने सौंदर्य को उपयोगिता के रूप में देखा है? ऑप्शन यहाँ पर A Plato, B Socrates, C अरस्तु, डी क्रोचे। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी सुकरात। सुकरात ने सौंदर्य को उपयोगिता के रूप में देखा है। इन्होंने माना है कि जो चीज़ उपयोगी है वही सुंदर है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 9, प्लेटो के गुरु कौन थे? प्लेटो के गुरु कौन थे? ऑप्शन यहाँ पर A Croce, B Socrates, C अरस्तु, डी पाइथागोरस। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी सुकरात। प्लेटो के गुरु कौन थे? सुकरात थे। और ये जो प्लेटो हैं ये किसके गुरु थे? ये अरस्तु के गुरु थे। ठीक है, क्लियर हुआ? सुकरात प्लेटो के गुरु और प्लेटो अरस्तु के गुरु। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 10, सिंपोजियम नामक ग्रंथ किसने लिखा? सिंपोजियम नामक ग्रंथ किसने लिखा? ऑप्शन है इसके A Hegel, B Herbert Read, D Ruskin, D Plato. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी प्लेटो। सिंपोजियम नामक ग्रंथ ये किसने लिखा? प्लेटो ने। फिर नेक्स्ट, प्रश्न संख्या 11, हीगल के अनुसार कौन सी कला सबसे सर्वश्रेष्ठ है? हीगल के अनुसार कौन सी कला सबसे सर्वश्रेष्ठ है? ऑप्शन है यहाँ पर ए मूर्तिकला, बी काव्यकला, सी संगीत कला, डी चित्रकला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी काव्य कला। हीगल ने काव्य कला को सभी कलाओं से सर्वश्रेष्ठ माना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 12, कलाकृतियाँ यथार्थ से 2 गुनी या 3 गुनी दूर होती हैं, यह कथन किसका है? कलाकृतियाँ यथार्थ से 2 गुनी या 3 गुनी दूर होती हैं, यह कथन किसका है? ऑप्शन यहाँ पर A Vaman, B Herbert Read, C अरस्तु, डी प्लेटो। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी प्लेटो। ये कथन किसका है कि कलाकृतियाँ यथार्थ से 2 गुनी या 3 गुनी दूर होती हैं, ये कथन है प्लेटो का। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 13, सर्वश्रेष्ठ सौंदर्य वह है जिसे अभिव्यक्त ना किया जा सके, किसने कहा? सर्वश्रेष्ठ सौंदर्य वह है जिसे अभिव्यक्त ना किया जा सके, किसने कहा? ऑप्शन है इसके A Rene Descartes, B Herbert Read, C Collingwood, D Francis Bacon. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी फ्रांसिस बेकन। और ये जो पंक्तियां हैं इन्हें ध्यान रखिएगा, याद करके जाइएगा, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत आएंगे। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 14, मॉडर्न पेंटर नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? मॉडर्न पेंटर नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शन यहाँ पर A Bharat Muni, B Rene Descartes, C Ruskin, D Croce. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C Ruskin. Modern painter ये पुस्तक किसकी है? रस्किन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 15, सौंदर्य शास्त्र का पिता कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सौंदर्य शास्त्र का पिता कहा जाता है। ऑप्शन है इसके ए बॉमगार्टन, बी अरस्तु, सी सुकरात, डी प्लेटो। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए बॉमगार्टन। सौंदर्य शास्त्र का पिता या फिर सौंदर्य शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? बॉमगार्टन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 16, एस्थेटिका नामक ग्रंथ किसने लिखा? एस्थेटिका नामक ग्रंथ किसने लिखा? ऑप्शन है इसके ए अरस्तु, B Croce, C Baumgarten, D Ruskin. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी बॉमगार्टन। एस्थेटिका नामक ग्रंथ किसने लिखा? बॉमगार्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 17, कांट का संबंध किस देश से है? कांट का संबंध किस देश से है या फिर कांट किस देश के निवासी हैं? ऑप्शन यहाँ पर ए यूनान, B Germany, C British, D चीन। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी जर्मनी। कांट कहाँ के हैं? ये जर्मनी के हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 18, हीगल ने ललित कलाओं को कितने भागों में विभाजित किया है? हीगल ने ललित कलाओं को कितने भागों में विभाजित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है इसके ए 5, बी 6, सी 3, डी 8। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए 5। हीगल ने ललित कलाओं को 5 भागों में विभाजित किया गया है।
अब देखिए कौन कौन सी कलाएं हैं, तो पहली है काव्य कला, फिर दूसरी है संगीत कला, तीसरी है चित्रकला, चौथी मूर्तिकला और पांचवी है स्थापत्य कला। और ये जो मैंने क्रम बताया है ये सर्वश्रेष्ठ कलाओं से लेकर निम्न कलाओं का है। यानी जो पहली कला थी काव्य कला, वो सर्वश्रेष्ठ कला है, किसके अनुसार? हीगल के अनुसार। और सबसे निम्न कला कौन सी है? स्थापत्य कला। हीगल के अनुसार मैं बता रही हूँ, ठीक है। हीगल के अनुसार सर्वश्रेष्ठ कला काव्य कला और सबसे निम्न कला स्थापत्य कला। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 19, हीगल के अनुसार सर्वाधिक बौद्धिक तत्व किसमें होता है? हीगल के अनुसार सर्वाधिक बौद्धिक तत्व किसमें होता है? ऑप्शन यहाँ पर ए चित्रकला में, बी काव्य कला में, सी संगीत कला में, डी स्थापत्य कला में। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी काव्य कला में। हीगल के अनुसार सबसे ज़्यादा बौद्धिक तत्व किसमें होता है? काव्य कला में। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या 20, हीगल ने विश्व की कलाओं को कितने भागों में विभाजित किया है? हीगल ने विश्व की कलाओं को कितने भागों में विभाजित किया है? ऑप्शन है इसके ए 5, बी 6, सी 8, डी 3। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी 3। हीगल ने विश्व की कलाओं को 3 भागों में विभाजित किया गया है, प्रतीकात्मक, शास्त्रीय और स्वच्छंद। प्रतीकात्मक को इंग्लिश में कहते हैं सिंबॉलिक, शास्त्रीय को क्लासिकल और स्वच्छंद को रोमांटिक। प्रतीकात्मक के अंतर्गत इन्होंने वास्तुकला को रखा है, शास्त्रीय कला के अंतर्गत मूर्तिकला को रखा है और स्वच्छंद कला के अंतर्गत संगीत कला, काव्य कला और चित्रकला को रखा है। ठीक है, तो ये लास्ट प्रश्न था और दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।